नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश मौसम चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मध्य प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में अगले एक सप्ताह तक बरसात की गतिविधियां देखने को मिलेगी। मानसून जाने के बाद भी कई जगहों पर तेज हवाओं के साथ दोस्तों शीतलहर के साथ ठंड का प्रकोप, तो कुछ जगहों पर भारी बरसात भी हो सकती है शनिवार रविवार के दिन। क्या सच में मध्य प्रदेश में बरसात हो सकती है? सही जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप मध्य प्रदेश में कहाँ पर रहते हैं। तो आखिरी दौर में दोस्तों मध्य प्रदेश के इक्कीस जिलों में मानसून तरबतर कर रहा है। पंद्रह अक्टूबर के बाद मानसून पूरी तरह से मध्य प्रदेश से विदा हो जाएगा। हालांकि अभी भी तीन दिन तक नमी बनी है, तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि दो दिन के बाद जबलपुर, सागर, रीवा, शहडोल में भी बरसात के साथ मौसम बदलेगा। तो कुछ जगहों पर दोस्तों हल्की ठंड महसूस हो रही है, तो कुछ जगहों पर उतार चढ़ाव के साथ मानसून दोस्तों पैंतीस जिलों से मानसून विदा भी हो चुका है। वही मौसम विभाग की मान तो इसी तरह उतार चढ़ाव के साथ दोस्तों जो है ना एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन सिस्टम एक्टिव है, जिसकी वजह से देश के कई राज्यों का मौसम बदल रहा है। एमपी की बात कर लेते तो मध्य प्रदेश के इन जिलों में उतार चढ़ाव के साथ बरसात के साथ मौसम मिला जुला रहेगा और उतार चढ़ाव के साथ चेतावनी भी देखने को मिलेगी और अलर्ट भी जारी किया गया है। आज की ताजा खबर के मुताबिक दोस्तों मध्य प्रदेश के जो ना नीमच, मंदसौर, उज्जैन, देवास और साथ में आगर, शाजापुर, भोपाल, सीहोर, विदिशा, रायसेन, राजगढ़, गुना, अशोकनगर, झाबुआ, अलीराजपुर, बड़वानी, इंदौर, खरगोन, खंडवा, हरदा, नर्मदापुरम, सागर, मुरैना, भिंड, ग्वालियर, दतिया, शिवपुरी, श्योपुर, दमोह, निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना समेत पैंतीस जिलों में मानसून विदा हो गया है। अनुमान है कि प्रदेश में कई जगहों पर और भी ज्यादा हलचल देखने को मिल रही है। वर्तमान में दक्षिण पश्चिम मानसून की वापसी रेखा नौतनवा, सुल्तानपुर और पन्ना, नर्मदापुरम, खरगोन, नंदुरबार, नवसारी से गुजर रही। आगामी दो से तीन दिनों में मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और गुजरात के शेष भागों पर दक्षिण पश्चिम मानसून की वापसी की संभावना है। लक्षद्वीप और संलग्न दक्षिणी पूर्व और मध्य पूर्व अरब सागर के ऊपर बना निम्न दबाव का क्षेत्र आज जो ना बताया जा रहा है कि कर्नाटक, गोवा तट और उससे जो है परिवर्तन हो गया है, जिसके कारण मध्य प्रदेश में कई जगहों पर तेज हवाओं के साथ बरसात होगी। खास करके हरदा, बुरहानपुर, खंडवा, अलीराजपुर, झाबुआ, धार, इंदौर, रतलाम, उज्जैन, देवास, शाजापुर, आगर, गुना, अशोकनगर, शिवपुरी, अनूपपुर, शहडोल, डिंडोरी, जबलपुर, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, मंडला, बालाघाट, पांढुर्णा जिलों में कहीं कहीं पर और नर्मदापुरम, बैतूल, खरगोन, बड़वानी जिलों में कुछ स्थानों पर बरसात और गरज चमक के साथ बौछारें पड़ेगी। मध्य प्रदेश के कई जिलों में वज्रपात और झंझावात के साथ झोंकेदार हवाएं चलने के साथ कुछ जगहों पर मौसम शुष्क है, तो कई क्षेत्रों में बदलाव भी देखा जा रहा है, उतार चढ़ाव भी जारी है। मध्य प्रदेश में दक्षिणी भाग में एक बार फिर से अरब सागर में बनी मौसम प्रणालियों के प्रभाव से मौसम बदल रहा है, तो कई जगहों पर उतार चढ़ाव के साथ मिला जुला मौसम देखने को मिल रहा है। धार में सात मिलीमीटर के करीब बरसात हुई, बैतूल नरसिंहपुर में चार मिलीमीटर, पचमढ़ी की बात करें तो जीरो पॉइंट छह मिलीमीटर, इसी के साथ दोस्तों सतना में जीरो पॉइंट चार, इंदौर में जीरो पॉइंट तीन के करीब बरसात हुई। मध्य प्रदेश में लगातार बदलते मौसम के साथ कश्मीर में दोस्तों बर्फबारी के चलते मैदानी इलाकों का भी मौसम बदल रहा है और मध्य प्रदेश के मौसम में भी अचानक बदलाव होने के साथ देवास, अनूपपुर, कटनी, डिंडोरी, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी जिलों में तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने की संभावना है।
इन जिलों में धूल भरी आंधी और बौछारें पड़ने की संभावना है। बता दें कि पूर्वी हिस्सों में कम दबाव का क्षेत्र सक्रिय होने से स्थिति, वही पश्चिमी हिस्से में मौसम साफ रहने की उम्मीद भी है। मध्य प्रदेश में फिर से मौसम में बदलाव होगा और चौबीस घंटों के दौरान विभिन्न जिलों में तेज हवाओं के साथ हल्की बौछारें पड़ने की संभावना है। खास करके देवास, अनूपपुर, कटनी, डिंडोरी, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा और सिवनी में तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल सकती है। इसके साथ ही अन्य जिलों में विभिन्न हिस्सों में बारिश की संभावना है। वही दोस्तों इक्कीस ऐसे क्षेत्र है जहां पर उतार चढ़ाव के साथ मानसून की विदाई रुक गई, जिसके चलते प्रदेश में तीन से चार दिनों तक हल्की बरसात होगी, जबकि पश्चिमी क्षेत्रों में तेज धूप खिलेगी। मंदसौर, नीमच, रतलाम, उज्जैन, देवास, आगर, शाजापुर, भोपाल, सीहोर, विदिशा, रायसेन, राजगढ़, गुना, अशोकनगर, झाबुआ, अलीराजपुर, बड़वानी, इंदौर, खरगोन, खंडवा, हरदा, नर्मदापुरम, सागर, दमोह, निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना, ग्वालियर, मुरैना, भिंड, दतिया, शिवपुरी, श्योपुर में मानसून विदा हो चुका है, जिसके चलते यहाँ पर मौसम साफ रहने की उम्मीद भी जताई जा रही है। वहीं ताजा जानकारी के मुताबिक साइक्लोनिक सर्कुलेशन सिस्टम एक्टिव है, जिसकी वजह से मध्य प्रदेश के दक्षिणी और पूर्वी क्षेत्रों में एक बार फिर से मौसम में बदलाव देखा जा रहा है। मानसून जाते जाते प्रदेश के कई जिलों में बूंदाबूंदी का दौर शुरू हो गया है। आज से प्रदेश के बड़वानी, अलीराजपुर, बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, मंडला, डिंडोरी, अनूपपुर में भी गरज चमक के साथ हल्की बरसात का अनुमान है और प्रदेश के कई जिलों में बारिश हुई और सीहोर के विभिन्न हिस्सों में उतार चढ़ाव देखने को मिला। मानसून की विदाई के साथ कई जगहों पर दोस्तों उतार चढ़ाव जारी है। तो वही दोस्तों ये आखिरी बरसात बताई जा रही है। अब मौसम में बीस तारीख के बाद दोस्तों धीरे धीरे ठंड का प्रकोप बढ़ेगा और कई क्षेत्रों में अभी भी सुबह और शाम के समय ठंडक महसूस की जा रही है और शनिवार रविवार के दिन दोस्तों विभिन्न हिस्सों में बूंदाबूंदी के साथ बरसात हो सकती है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर यहाँ पर दोस्तों जबलपुर में चौबीस पच्चीस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस, रविवार से हल्की बूंदाबूंदी बादल छाएंगे बरसात के साथ मौसम में ठंडक है। कटनी में तेईस चौबीस रात के समय तो दिन के समय तैंतीस चौंतीस के करीब तापमान बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन उतार चढ़ाव जारी रहेगा। भोपाल में चौबीस पच्चीस रात के समय दिन में बत्तीस तैंतीस, शनिवार रविवार की हल्की बूंदाबूंदी मौसम में बदलाव हो सकता है, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। सीधी में तेईस चौबीस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस बादल भी छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है, बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन मौसम साफ सुहाना रहेगा। पूरे के पूरे दोस्तों यहाँ पर जो ना बड़वानी में पच्चीस छब्बीस रात के समय दिन में बत्तीस तैंतीस, चार दिन बरसात होगी, बादल छाएंगे, बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी अलर्ट जारी किया गया, मौसम में ठंडक रहेगा और मौसम मिला जुला भी देखने को मिल सकता है। इसी के साथ ग्वालियर में चौबीस पच्चीस रात के समय तो दिन के समय जो ना यहाँ पर तैंतीस चौंतीस के करीब तापमान रहेगा। रविवार के दिन हल्की बूंदाबूंदी बादल छाएंगे, बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी अलर्ट भी जारी किया गया और मौसम में ठंडक भी देखने को मिल रही है। यहाँ पर पूरे धार में अगले चौबीस घंटों के दौरान अच्छी खासी बरसात और बिजली चमक सकती है, तो कई क्षेत्रों में बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी है। यहाँ पर दोस्तों उज्जैन में अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान मौसम बदलेगा। शनिवार के दिन बरसात और बिजली चमक सकती है, बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी अलर्ट जारी किया गया। मौसम में ठंडक बादलों के वजह के साथ परिवर्तन होगा। हरदा में चौबीस पच्चीस रात के समय दिन में तीस इकतीस बादल छाएंगे, तो चढ़ाव जारी, बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी अलर्ट जारी किया गया। मौसम में ठंडक और मौसम मिला जुला रहने को लेकर चेतावनी है। और कई जगहों पर शिवपुरी की बात की जाए तो बदलाव देखने को मिलेगा। रविवार के दिन हल्की बूंदाबूंदी तो कुछ जगहों पर मौसम में ठंडक भी हो सकता है। मौसम मिला जुला रहने को लेकर चेतावनी तो कई जगहों पर बदलाव होगा। यहाँ पर मंदसौर में चौबीस पच्चीस रात के समय दिन में तीस इकतीस, शनिवार रविवार के दिन बरसात हो सकती है, बिजली चमक सकती है, बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी अलर्ट भी जारी किया गया और मौसम में ठंडक रहेगा और बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन होगा। रायसेन में चौबीस पच्चीस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस, शनिवार, रविवार, सोमवार तक हल्की बूंदाबांदी बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी अलर्ट जारी किया गया। मौसम में ठंडक और बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन होगा। शाजापुर में तेईस चौबीस पच्चीस रात के समय दिन में बत्तीस तैंतीस, शनिवार रविवार के दिन अच्छी खासी बरसात और बिजली चमक सकती है। बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी अलर्ट जारी किया गया। मौसम में ठंडक रहेगा, बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन, मिला जुला मौसम रहने को लेकर चेतावनी है। विदिशा में चौबीस पच्चीस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस, शनिवार रविवार सोमवार को हल्की बूंदाबांदी हो सकती है। बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी अलर्ट जारी किया गया। मौसम में ठंडक रहेगा, मौसम मिला जुला और उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। तो कई क्षेत्रों में और भी ज्यादा हलचल और बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन हो सकता है। यहाँ पर श्योपुर में छब्बीस सत्ताईस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस, शनिवार रविवार को हल्की बूंदाबांदी हो सकती है। बरसात के साथ मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी रहेगा। इसी के साथ अशोकनगर में तीन दिन बादल बादलों के आवाजाही के साथ परिवर्तन देखा जा रहा है, उतार चढ़ाव भी जारी है। तो कई जगहों पर मिला जुला मौसम रहने के साथ सोमवार तक हल्की बूंदाबांदी हो सकती है। सतना में चार दिन बादल छाएंगे, मौसम साफ सोना, उतार चढ़ाव जारी रहने को लेकर चेतावनी, तो कई जगहों पर बदलाव भी देखने को मिल सकता है। गुना में चौबीस पच्चीस रात के समय दिन में बत्तीस तैंतीस, रविवार सोमवार के दिन हल्की बूंदाबांदी, बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी अलर्ट जारी किया गया। मौसम में ठंडक रहेगा, बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन देखा जा रहा है। यहाँ पर खंडवा में चौबीस पच्चीस रात के समय दिन में बत्तीस तैंतीस, शनिवार के दिन बरसात और बिजली चमक सकती है। बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी अलर्ट जारी किया गया। मौसम में ठंडक और बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन होगा। डिंडोरी में बाईस तेईस रात के समय दिन में सत्ताईस अट्ठाईस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन पूरे सात दिन तक हल्की बूंदाबांदी को लेकर चेतावनी भी जारी की गई है। यहाँ पर होशंगाबाद में चार दिन बादल, रविवार के दिन बरसात और बिजली चमक सकती है। बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी अलर्ट जारी किया गया। मौसम में ठंडक और परिवर्तन होगा। यहाँ पर पूरे सिंगरौली में सात दिन तक बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन देखने को मिल रहा है, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। पूरे के पूरे उमरिया में चार दिन बादल, रविवार सोमवार को हल्की बूंदाबांदी बरसात के साथ मौसम में हलचल, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, परिवर्तन भी देखने को मिल सकता है। पूरे रतलाम में दो दिन बादल, शनिवार रविवार के दिन अच्छी खासी बरसात और बिजली चमक सकती है। बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी अलर्ट जारी किया गया। मौसम में ठंडक रहेगा और बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन भी देखने को मिल सकता है। राजगढ़ में दो दिन बादल, शनिवार रविवार सोमवार को हल्की बूंदाबांदी बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है, तो कई जगहों पर परिवर्तन देखा जा रहा है। यहाँ पर पूरे देवास में तेईस चौबीस रात के समय दिन में तेईस इकतीस तीन दिन बादल, रविवार के दिन बरसात और बिजली चमक सकती है। बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी अलर्ट जारी किया गया। मौसम में ठंडक रहेगा। छतरपुर में चौबीस पच्चीस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस पूरे सात दिन बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन है। पूरे अलीराजपुर में चौबीस पच्चीस रात के समय दिन में तीस इकतीस शनिवार के दिन बरसात और बिजली चमक सकती है। बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी अलर्ट भी जारी किया गया। मौसम में ठंडक और बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन होगा। बुरहानपुर में चौबीस पच्चीस छब्बीस रात के समय दिन में बत्तीस तैंतीस पूरे सात दिन हल्की बूंदाबांदी बरसात के साथ मौसम में हलचल उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तो कई जगहों पर बदलाव देखने को मिल सकता है। भिंड में दोस्तों तेईस चौबीस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस रविवार के दिन हल्की बूंदाबांदी उतार चढ़ाव जारी रहेगा। सागर के मौसम में बदलाव, नीमच दतिया पन्ना सीहोर रीवा में बादलों की आवाजाही जारी रहेगी। सिवनी शहडोल दमोह टीकमगढ़ झाबुआ इंदौर की बात करें तो शनिवार रविवार से बरसात और बिजली चमक सकती है। मुरैना में बादलों की आवाजाही जारी है। नरसिंहपुर बालाघाट मंडला बैतूल अनूपपुर आगर निवाड़ी समेत रविवार तक अच्छी खासी बरसात हो सकती है, तो कुछ जगहों पर उतार चढ़ाव भी जारी रहेगा। यानी पूरे एमपी के मौसम में बदलाव देखा जा रहा है। तो यह था पूरे मध्य प्रदेश का मौसम।